आज की इस वीडियो में आपको बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से, सीमा सुरक्षा बल की तरफ से बहुत बड़ी वैकेंसी आ रही है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा। इसमें जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो 1400 प्लस यहाँ पर आपको पोस्ट देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि परमानेंट जॉब्स आपको होने वाली है, गवर्नमेंट जॉब्स होने वाली है। अच्छी खासी यहाँ पर आपको सैलरी देखने के लिए मिलेगी, जिसमें कि लेवल सिक्स की भी यहाँ पर आपको सैलरी देखने के लिए मिलेगी Junior Engineer की, जिसमें बी बी टेक वाले भी एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। और डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी है Junior Engineer की, जिसमें आप अप्लाई कर पाएंगे। और आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी है, अगर आप लोग आईटीआई होल्डर्स हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बम्पर वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। तो सभी कुछ मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है, कैसे इसको अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट रहने वाली है, क्या एप्लीकेशन फी रहने वाली है, कैसे अप्लाई करना है, क्या लिंक्स रहने वाली है, सभी कुछ आपको आगे मैं वीडियो में बताऊंगा। और जो भी सारे इनसे रिलेटेड लिंक्स होंगे सभी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो पहले वीडियो को देख लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद अगर आप इसमें एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं, तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। सब वीडियो के लास्ट में मैं आपको अप्लाई करके भी दिखा दूंगा, तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है, तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सिलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में डाल देता हूँ, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक्स है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या कौन से ट्रेड से आई टी आई कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले। इसके तरफ से अभी दो एडवर्टाइजमेंट निकली है, तो मैं दोनों को आपको बताऊंगा। एक में Junior Engineer की वैकेंसी है और एक में दूसरा पोस्ट है। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। दो एडवर्टाइजमेंट है, ये पहला एडवर्टाइजमेंट है, दूसरा भी मैं आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा। इसमें देख सकते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर 1410 वैकेंसी है, जिसमें कि 1343 वैकेंसी यहाँ पर आपको मेल कैंडिडेट के लिए है और 67 वैकेंसी यहाँ पर आपको फीमेल कैंडिडेट के लिए है। टोटल मिलाकर के यहाँ पर 1410 वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल इसमें एलिजिबल है और ये परमानेंट जॉब्स है, आपको इसमें मिलने वाली है। यहाँ पर जो पोस्ट का नाम है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स में पे मैट्रिक्स लेवल थ्री की आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। यहाँ पर आपको पे लेवल थ्री में आर एस इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर के उनहत्तर हज़ार एक सौ पर मंथ ये बेसिक पे है। और इसमें आपको T A D A H R A बहुत सारे बेनिफिट्स यहाँ पर मिलते हैं, जिसमें कि स्टार्टिंग सैलरी जो आपकी होगी ये आपकी पैंतीस से लेकर के चालीस पैंतालीस के बीच में आपको स्टार्टिंग सैलरी आपको इसमें मिलने वाली है। तो ज़रूर से आप लोग इसमें ट्राई कीजिएगा, अप्लाई कीजिएगा, अच्छी खासी यहाँ पर आपको इसमें सैलरी मिलने वाली है। यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी कि परमानेंट गवर्नमेंट जॉब्स आपको होने वाली है। यहाँ पर ये जो है कांस्टेबल का पोस्ट है और ये टेक्निकल फील्ड में निकल कर आ रही है, जिसमें कि अभी आई टी आई वाले अप्लाई कर सकते हैं और डिप्लोमा बीटेक वाले के लिए भी है, वो भी दूसरा पीडीएफ में, वो भी मैं आपको बताऊंगा। इसमें देख सकते हैं यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में रखा गया है, एज में आपका अठारह से लेकर के पच्चीस के बीच में आपका एज होना चाहिए, ये इसमें एज क्राइटेरिया है। और क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर अगर आप ये सभी ट्रेड से, जिसमें कि कारपेंटर, प्लम्बर, पेंटर, इलेक्ट्रीशियन, उसके बाद पंप ऑपरेटर, उसके बाद ड्रगस्टमैन और उसके बाद अपहोल्स्टर एंड थिन स्मिथ। ये सभी ट्रेड से अगर आप लोग कर रखे हैं आईटीआई टेंथ के बाद तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा वन ईयर सर्टिफिकेट कोर्स अगर आप लोग कर रखे हैं आईटीआई, अगर आप और में करके दिया गया है तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। टू ईयर का कोर्स कर रखे हैं तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ के बाद आपका ये सभी जो अगर क्वालिफिकेशन फुलफिल करते हैं, इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर आप मैच करते हैं तो ज़रूर से आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड्स आपको मेंटेन करने होंगे, ये आईटीआई वालों के लिए है और डिप्लोमा बी बी टेक वालों के लिए अलग है, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। पहले मैं इसको बता देता हूँ। यहाँ पर फॉर और candidate except those mention below, यहाँ पर नीचे दिए गए सभी कैंडिडेट को छोड़ करके जो बच गए यहाँ पर इसके लिए ये है, जिसमें कि फॉर मेल और फॉर फीमेल कैंडिडेट के लिए हाइट आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए, और चेस्ट आपका 75 टू 80 सेंटीमीटर के बीच में होना चाहिए। वहीं पर फीमेल की बात करें तो फीमेल में आपका हाइट जो है 155 सेंटीमीटर होना चाहिए और चेस्ट में नोट एप्लीकेबल यहाँ पर दिया गया है। बात बाकी जो भी रिलैक्सेशन है ये सभी को यहाँ पर मिलने वाले हैं। अलग अलग यहाँ पर जो क्राइटेरिया है उसके अनुसार से आपको कुछ रिलैक्सेशन यहाँ पर हाइट वेट यहाँ पर दिया गया है, तो आप लोग अपने अनुसार से यहाँ पर देख लीजिएगा। अगर आपके पास, अगर आप इसमें एलिजिबल होंगे तो आपको कुछ यहाँ पर रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल सकता है। ये आईटीआई वालों के लिए जो वैकेंसी है इसका भी ऑनलाइन डेट नहीं दिया गया है, तो आप लोग इसके वेबसाइट पर विजिट करते रहिएगा। जब भी इसका ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक देगा तो मैं आपको फिर से अपडेट कर दूंगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर करिए, वहाँ पर आपको बहुत सारे अपडेट मिलती रहती है। अब बात करते हैं दूसरी जो पीडीएफ है, ये भी देख सकते हैं, government of India ministry of home affairs border security force BSF की तरफ से ये ऑनलाइन डिटेल एडवर्टाइजमेंट है, जिसमें कि आपको Junior Engineer की वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। तो अगर आप लोग Junior Engineer के पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हैं तो ये non gazetted non ministerial post है, इसमें भी ऑनलाइन मोड में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल दोनों इंडियन सिटीजन कैंडिडेट के लिए अभी ये एप्लीकेशन इन्वाइट किया गया है, तो आप लोग इसमें ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लेवल सिक्स की सैलरी Junior Engineer के लिए और इंस्पेक्टर या आर्किटेक्ट में यहाँ पर आपको लेवल सेवन की सैलरी मिलने वाली है, जिसमें कि forty four thousand nine hundred यहाँ पर आपको बेसिक पे है। ये आपको Assistant Engineer के पोस्ट पे जो सैलरी मिलती है उसके इक्विवेलेंट आपको यहाँ पर सैलरी देखने के लिए मिल रही है। और लेवल सिक्स की सैलरी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है जेई की पोस्ट पे, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं Junior Engineer, यहाँ पर सिविल इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है, आप लोग ज़रूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप नेशनलिटी या सिटीजनशिप में candidate must be a citizen of India, तो ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं ज़रूर से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी रिस्ट्रिक्शंस इसमें नहीं रखा गया है। एलिजिबिलिटी कंडीशन की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा इंस्पेक्टर में बी बी टेक वाले एलिजिबल होंगे, जिसमें कि आपका जो एज होना चाहिए थर्टी ईयर्स से कम होना चाहिए। और जो सब इंस्पेक्टर या Junior Engineer का पोस्ट है इसके लिए आपको मिनिमम जो है not exceeding thirty years, thirty years से आपका एज कम होना चाहिए। ये क्रूशियल डेट जो है इसके लिए एज लिमिट के लिए या क्वालिफिकेशन के लिए ये आपका closing date of online application है। तो आप क्लोजिंग डेट जिस डेट को होगा उस डेट से पहले सभी कुछ आपका होना चाहिए। रिलैक्सेशन यहाँ पर आपको अपर एज लिमिट में मिल जाएगा, जिसमें कि कैटेगरी वाइज यहाँ पर S C S T O B C ex serviceman और यहाँ पर जो भी गवर्नमेंटल सर्वेंट्स हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, ये सभी को यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। जैसे कि S C S T category को फाइव ईयर्स का, ओ बी सी कैटेगरी को थ्री ईयर का और ई एक्स सर्विसमैन ये सभी कैंडिडेट को थ्री ईयर का, सिक्स ईयर का या फाइव ईयर का यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी के अनुसार से यहाँ पर दिया जाता है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की क्या रहने वाली है। तो मैंने आपको बताया बी बी टेक वालों के लिए ये है डिग्री इन आर्किटेक्चर। अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग में तो आप इसमें एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। सब इंस्पेक्टर के लिए आपको यहाँ पर थ्री ईयर का डिप्लोमा अगर आप लोग कर रखे हैं सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी सेंट्रल या स्टेट यूनिवर्सिटी या गवर्नमेंट से रिकॉग्नाइज जो है उससे अगर आप कर रखे हैं तो इसमें एलिजिबल है। उसके बाद यहाँ पर आपको Junior Engineer या सब इंस्पेक्टर इलेक्ट्रिकल का पोस्ट है, इसमें अगर आप लोग थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर नोट में करके मेंशन है diploma in requisite stream for the post of S I works and J E S I is an essential qualification apart from any other qualification. तो ये जो है थ्री ईयर का डिप्लोमा ये एसेंशियल है। अगर आप लोग डिप्लोमा करके बी बी टेक किए हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग ओनली डिप्लोमा कर रखे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग ओनली बी बी टेक कर रखे हैं तो आप इसमें एलिजिबल नहीं है, ये पोस्ट में आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसमें आपको फिजिकल स्टैंडर्ड्स टेस्ट यहाँ पर होगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर जो हाइट चेस्ट वेट यहाँ पर भी आपको मेजरमेंट किया जाएगा, जो बी बी टेक वाले में है यहाँ पर 165 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए 157 सेंटीमीटर होना चाहिए। वहीं पर आपका यहाँ पर चेस्ट और वेट दिया गया 50 केजी और फीमेल के लिए वेट दिया गया 46 केजी। वहीं पर बात करें Junior Engineer की या जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं उनके लिए हाइट की बात करें मेल कैंडिडेट के लिए तो ये है एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, जो कि 5 सेंटीमीटर आपको रिलैक्स दिया जाएगा। जो भी ऐसे कैंडिडेट है जो हिली ट्राइब एरिया से बिलोंग करते हैं। फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 सेंटीमीटर, 157 सेंटीमीटर। अगर चेस्ट की बात करें तो मेल कैंडिडेट के लिए 67 से लेकर के 81 के बीच में होना चाहिए। और यहाँ पर आपका जो वेट है प्रोपोर्शन अनुसार दिया जाएगा, जो बीएमआई निकलता है उसके अनुसार से यहाँ पर रहने वाली है। फीमेल के लिए मिनिमम वेट आपका होना चाहिए 46 केजी। तो अगर आप इस क्राइटेरिया में आते हैं तो ही आप फॉर्म को फिल कीजिएगा, अदरवाइज आप रिजेक्ट हो जाओगे। तो ये चीज़ आप लोग ज़रूर से देख लीजिएगा ध्यान रख के। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि टैटू, टैटू से रिलेटेड यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं। तो आप लोग यहाँ पर कुछ चीज़ को परमिट किया गया है, कुछ टैटू को, कुछ को नहीं किया गया। तो आप लोग अपने अनुसार से यहाँ पर देख लीजिएगा कि किसको परमिट किया गया है, किसको नहीं किया गया, उस अनुसार से आप लोग इस फॉर्म को फिल कीजिएगा। अब बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाली है। तो जो बी बी टेक वाला है यहाँ पर उनके लिए फर्स्ट फेज एग्जामिनेशन में इस तरीके से रहने वाली है। आपका इसमें objective type MCQ types questions पूछे जाएंगे, जिनमें कि टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, हंड्रेड मार्क्स के, दो घंटे का आपको समय दिया जाएगा, जिनमें कि आपको यहाँ पर general English, general awareness, reasoning, numerical aptitude और टेक्निकल सब्जेक्ट जो भी होगा उनसे रिलेटेड यहाँ पर इस तरीके से इस प्रोपोर्शन में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। वहीं पर इसका सिलेबस भी दिया गया, तो आपका जो भी ब्रांच हो आर्किटेक्चर इंजीनियरिंग उसमें ये सभी आप लोग अपना अनुसार से देख लीजिएगा, ये सिलेबस यहाँ पर दिया गया है।
इसमें आप बात करते हैं जो सेकेंड फेज एग्जामिनेशन होगा, इसमें आपको रिटन टेस्ट होगा, जिसमें कि आप लोगों को जो भी कैंडिडेट फर्स्ट फेज क्वालिफाई करेंगे उन लोगों को यहाँ पर बुलाया जाएगा। Document verification, physical standard test और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए ये सेकेंड फेज आपका होने वाली है। अब बात करते हैं इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर आपका जो Junior Engineer का पोस्ट है उसके लिए क्या रहने वाली है। तो इसमें फर्स्ट फेज एग्जामिनेशन में आपका तीन टाप पार्ट में होगा, जिसमें कि जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग ये पार्ट वन होगा, जिसमें 25 क्वेश्चंस होंगे। जनरल अवेयरनेस में 25 क्वेश्चंस होंगे और जनरल इंजीनियरिंग में 50 क्वेश्चंस होंगे। टोटल 100 क्वेश्चंस के लिए 100 मार्क्स दिया जाएगा। एक घंटा 30 मिनट का आपको यहाँ पर समय रहने वाली है। उसके बाद इसमें पेपर टू भी होने वाला है। पेपर टू में आपका कन्वेंशनल टाइप होगा, डिस्क्रिप्टिव टाइप, जिसमें आपको क्वेश्चंस को सोल्व करने होंगे। दो घंटा का होगा, दस क्वेश्चंस रहेगा हंड्रेड मार्क्स का, जिसमें बारह क्वेश्चंस दिया रहेगा, जिसमें कि आपको आउट ऑफ ट्वेल्व में से टेन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होंगे। ये आपका जो भी आपका ब्रांच हो सिविल इलेक्ट्रिकल उसके अनुसार से होने वाली है और उसका यहाँ पर सिलेबस भी दिया गया है, तो आप अपने अनुसार से यहाँ पर जो भी आपका सिलेबस हो यहाँ से उसको देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको इसमें रनिंग भी रखा गया है, जिसमें कि रनिंग में आपको 1.6 किलोमीटर सेवन मिनट्स में आपको रन करने होंगे। फीमेल कैंडिडेट के लिए वहीं पर कम किया गया, 800 मीटर दिया गया इन फाइव मिनट्स में। लॉन्ग जंप है और उसके बाद हाई जंप है, तो ये सभी चीज़ आपका फाइनल सिलेक्शन में ये सभी चीज़ कंक्लूड किए जाएंगे, इंक्लूड किए जाएंगे। अब बात करते हैं कि कैसे इसको अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने का जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको दो सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे, जो कि आप लोग net banking, credit card, debit card से पे कर सकते हैं। फीमेल कैंडिडेट के लिए इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। S C S T candidate के लिए भी कोई एप्लीकेशन फ़ी इसमें नहीं रखा गया है। तो I hope आप इसको समझोगे। इसी तरीके से आप लोग इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। मैं, मैं, मैं आपको इसका ऑफिशियल जो वेबसाइट है वहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए अप्लाई ऑनलाइन वाले लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है तो करंट रिक्रूटमेंट ओपनिंग का ऑप्शन दिखेगा। इसमें आपको स्क्रॉल करके आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्रुप बी में यहाँ पर non gazetted non ministerial post जो है, यहाँ पर आप व्यू डिटेल्स देख सकते हैं। लास्ट डेट इसका है वो है फोर्टीन ऑफ मार्च 2023। तो इस डेट से पहले ज़रूर से इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहीं पर अप्लाई here का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को ज़रूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पर आप अप्लाई करने जाओगे तो पहले ही सभी डिटेल्स यहाँ पर आपसे पूछे जाएंगे, तो सभी कुछ आप लोग बारी बारी से फिल कीजिएगा, उसके बाद आप लोग इसमें सभी कुछ आगे कर ही सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।